Hello everyone, welcome back to Asbiology. और आज के वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं कि क्या Neet 2023 के एग्जाम Pattern में कोई चेंजेज होगा या फिर नहीं होगा। इसके ऊपर अपन कंप्लीट डिस्कस करेंगे और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि Neet 2023 के फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको सारी इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर कर देना ताकि सबको इसकी जानकारी हो और कोई स्टूडेंट परेशान नहीं हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो के अंदर मेन मुद्दा तो यही है कि क्या Neet 2023 के एग्ज़ाम Pattern में कोई चेंज होगा या फिर नहीं। तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि Neet 2023 का एग्ज़ाम सेम उसी Pattern पे होगा जो Neet 2022 के टाइम पे हुआ था, यानी कि वही तीन घंटे का पेपर होगा। पेपर की टाइमिंग तीन घंटे की होगी, जिसके अंदर वही पार्ट ए पार्ट बी में पेपर डिवाइडेड होगा, जिसके अंदर पार्ट वन के अंदर अगर फिजिक्स का पेपर है तो 45 क्वेश्चन पार्ट ए में होंगे और पाँच क्वेश्चन होंगे पार्ट बी के अंदर, जिसमें से आपको टोटल 45 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। सेम Pattern केमिस्ट्री के लिए रहेगा, उसके अंदर भी पार्ट ए में 45 क्वेश्चन रहेंगे, पार्ट बी के अंदर 5 क्वेश्चन रहेंगे और इन क्वेश्चंस को मिलाकर टोटल 50 क्वेश्चन 50 क्वेश्चंस टोटल होंगे, जिसमें आपको 45 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। बायो की बात करें तो बायो में 90 क्वेश्चंस आते हैं पार्ट ए के अंदर, बाकी क्वेश्चंस आएंगे पार्ट बी के अंदर, तो आपको टोटल 90 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ये Pattern आपको पता है, लेकिन फिर भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि Pattern यही होने वाला है और वही पेन और पेपर मेथड के अकॉर्डिंग पेपर होगा। कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि Neet 2023 का एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन। तो मैंने उसमें आपको अच्छे से बताया था कि एग्ज़ाम जो है अभी तक तो ऑफलाइन ही होगा और चांसेस ज़्यादा ऑफलाइन के ही हैं। मैंने उसमें आपको इन्फॉर्म बता दी थी, इन्फॉर्मेशन बता दी थी, जिन भी स्टूडेंट ने देखा होगा वो वीडियो उनको समझ आ गया होगा। तो अब लास्ट में बात करते हैं कि अब Neet रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होंगे 2023 के, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट इसका काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और अभी तक ये इंतज़ार ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि अभी तक भी फॉर्म फिल होना स्टार्ट नहीं हुए हैं। तो पॉसिबल डेट मैं बता देता हूँ कि जो फरवरी के सेकेंड वीक है तब से ये फॉर्म जो है स्टार्ट होने के चांसेज हैं। आप ये डेट ध्यान रख लो कि अगर फरवरी के सेकेंड वीक से स्टार्ट होंगे तो आप ये मार्च के सेकेंड वीक तक चलेंगे, हालांकि क्योंकि एक महीने का टाइम दिया जाता है स्टूडेंट को फॉर्म फिल करने का। तो आपको ये भी समझ आ गया होगा कि Neet के रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होंगे। तो ये थी। और अगर आपके फॉर्म भरते टाइम कोई गलती हो जाती है तो आपके लिए करेक्शन विंडो भी ओपन होगी एक दो दिन के लिए, तो आप उसका भी ज़रूर ध्यान रखें कि आप गलती कम से कम हो फॉर्म फिल करते टाइम पे या फिर हो ही नहीं, ऐसा आपको काम करना है ताकि करेक्शन विंडो का आपको ऑप्शन खोजने की ज़रूरत नहीं पड़े, ऑप्शन की ज़रूरत ही नहीं पड़े कि करेक्शन करवाना है। तो आराम से फॉर्म को चेक करके उसके बाद ही सबमिट करना है। तो I think आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं किसी ऐसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।